ओम स्री गनी सैनम दोस्तू एश्ट्रू समधान यूट्यूब चैनल में आपका हारदिक स्वागत हैं दोस्तू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आठ दिसंबर सुक्रवार के रासी फलक के बारे में कीह दिन सिंग रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिस और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत पर पूर्ण जानकारी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तों आगे वीडियो सुरू करने से पहले मीडिया आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय प करते हैं क्या आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तों आज कुछ राजनितिक लोगों से मुलाकात आपकी लोग प्रियता को बढ़ाएगी साथ ही जन संपर्क का दाइरा भी विस्त रित करेगी संतान की तरफ से उनके करियर को लेकर आज कोई सुब समाच आपको मिल सकता है आपका सिद्धानतवादी दरश्टिकॉन समाज और धार्मिक इस्थल में आपको सम्मान जनक उपादी प्रदान करवा सकता है साती धार्मिक और आध्यात्मिक गत्य वीदियों में आज आपका महत्पपूर्ण योगदान रहेगा प्रॉपर्टी संबं भग्य और संतान संबंदित कामों में भी सुविधा प्रदान कर रहा है आपका विवेक और आधर्स वादी स्वभाव आपके लिए आज महत्पपूर्ण उपलब दियां दिलाएगा दोस्तों आज ग्रह इस्तिती आपके लिए काफी संतोस जनक है जो लोग आपके में आएंगे और संबंदों में भी काफी सुदार आएगा सभी काम आज सांतिपूर्ण तरीके से संपन होते हुए चले जाएंगे दोस्तों भावुकता की बजाए वेवारिक दस्टिकोन आपके कामों में सायक रहेगा आपकी सकारात्मक वे संतुलित सोच आपको आगे ब आज योजना वनेगी आप दोबारा से अपने आपको तरोताजा महसूस करेंगे साथ ही रुकी हुई बड़ी पेमेंट आज मिलने से आर्थिक इस्तिती में काफी हद तक सुदार आजाएगा जिससे आपको काफी सुकून मिलेगा और आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दो कारें करने से छल या धोके के आप सिकार हो सकते हैं कोई भी काम करने में ज्यादा सोच विचार में समय ना लगाएं इससे समय आपके हाथ से निकल सकता है सामाजिक रिस्तों को मदूर बना कर रखना आवश्चक है कभी कभी कुछ नकार अत्मक पुरानी बातें दुबारा उठ सकती हैं जिसकी वज़े से आप अपने मनोवल में काफी हद तक कमी महसूस करेंगे अपने स्वयभाव को पॉजिटिव बना कर रखें दोस्तों इस बात का भी आपको ध्यान देने की आवश्चकता है कि आपके सरल स्वयभाव का कुछ लोग नाजाज फायदा उठा स सकते हैं जिससे आपकी मन इस्थिती कुछ विचलित हो सकती हैं दूसरों के मसले सुल जाने में आपके कई महत्पपूर्ण काम भी रुख सकते हैं दोस्तों किसी के साथ कोई वादा किया है तो अवश्य पूरा करें नहीं तो समाज में आपकी छवी बिगड सकती हैं और पूर रहें इस समय धन संबंदी कुछ नुक्सान दायक इस्तितियां प्रतीत हो रही हैं इसलिए किसी भी प्रकार के निवेश को आज फिलाल टाल दें संपत्ती संबंदित विवाद के मामलों में भी ध्यान रखें कि भाईयों के साथ संबंद खराब ना हो बच्चों की गति विदियो पर ध्यान रखने की अतियावशक हैं उनके कुछ गलत आदते या संगत उन्हें परिशानी में डाल सकती हैं उन्हें शकारातमक कारों में व्यस्त करना अतियावशक हैं जो उनके भविश्य के लिए काफी लाबदायक साबित होगा दोस्तों बात कर लेते है आज आपकी लव लाइफ कैसे रहने वाली हैं दोस्तों घर का माहौल अनुशासित और आज खुशन मा रहेगा प्रेम संबंदों में मरियादा बना कर रखना आवशक हैं आपकी समस्याओं को सुल जाने में आपके जीवन साथी वे बच्चों का पूरा शयोग रहेगा जि इससे घर परिवार में वातावरन खुशनमा और सुकत बना रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं जब का वैवेशाय केरियर कैसा रहने वाला हैं दोस्तों कार रहे इस्थल पर लिए गए ठोस निर्णे बहतरीन साबित होंगे और कामियाबी भी आपको वश्य मिलेगी आज म दोका धड़ी हो सकती है नोकरी में किसी प्रकार के इस्थान परिवर्थन या तबादली की भी आज इस्तितियां बन रही हैं कारे इस्थल पर किसी पडोसी के द्वारा लड़ाई जगडे जैसी इस्तिति बन रहे हैं कुछ कानूनीや निवेस सम्मंधित जटिलताओं का भ को हांसिल हो सकें दोस्तों वैवसाइक प्रतिष्ठान में अनुबभी और परिवार के वरिष्ट जनों की अनुमती और सहमती से कार्य करने से काफी समस्यें आसानी से हल हो जाएंगी धन के लेन देन संबंदित कार्य में अचानक से कोई लाबदाइक इस्तिती आज बनेगी जिससे आपको काफी खुसी का अनुबभ होगा दोस्तों कार्य छित्र में जो आप बदलाव सम्मंदित योजनाएं बना रहे हैं उन सबी पर अमल करने का आज उचित समय नहीं हैं इस समय अपनी अधिक्तम उर्जा निवेस सम्मंदित कार्यों में लगाएं वर्तमान गति स्वास्त बहुती अच्छा रहेगा परंतु फिर भी दिन चरिया को वेवस्तित बनाकर रखना आपके लिए अतियावशक है इसके लिए आप अपने खान पान पर ध्यान दें और आप अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए रोजाना योग करें वयाम करें स् आज आपके लिए विशेश उपाय क्या है दोस्तों आज आप इश्नान आदिशे निर्वत रहुने के बाद मा लक्षमी के मंदर में जाकर मा लक्षमी को आप एक जटा वारा नारियल गुलाब कमल पुस्पमाला सबा मीटर गुलावी या फिर सपेद कपड़ा सबापाउ च और इसके बाद मा लक्षमी जी की कपूर तता देशी गी से आरती उतार कर शिरी कनक धारा शुरोत का जाप करें जया दोस्तों ऐसा करने मात्र से ही मा लक्षमी बहुत जल्द प्रशन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगी तो भी आपके जीवन में परिशाने चल अवश्य करें आपको अवश्य ही लब प्राप्त होगा दोस्तों मा लक्षमी का शिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट स्बोक्स में जै मा लक्षमी अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद